करेंगे करेंगे करेंट इलेक्रिसिटी के तीसरा चिप्टर हमारा जो है उसी के कर लिया होगा तो आप चेक अप कर लेंगे और जिन्होंने हल नहीं किया है वह सब इसको नोट कर लेंगे चलिए कंसेप्चोली हम लोग पूरे करेंट इलेक्रिसिटी को एक प्रिफेस में पढ़ लिए करेंट का डिफ्मिंशन है चार्ज फ्लॉप चार्ज पर यूनिक चाहार बहुत सारे इंस्टूमेंट जो करेंट से संचाली थे कारवल श्रीस्टर पर हम इसके अलाबा सिध्ट का बाइलेंस के शनकी वट्टे की बढाबर आवर बढाबर आए पर टे इस यह करेंदेंसिटी और टिस इलेक्र बिलेसंगे बढाबर एन दिवीड आयों करें बहुत सारे ऐसे रिलेशंस थे एसिस्टेंस को अम लोग सीरीज में जो रहे थारी प्रेवेलेंट वरार रवन प्लस रटू प्लस आर्थी शीरीज कंबिनेशन में वोल्टेज का बटवाला होता है करेंट कॉंस्टेंट रहता है और पैरलल कंबिनेशन में सिरी करेंट जो है वो बढ़ता है और पोटेंशियल रिफ्रेंस सब के अक्रावस सेम रहता है विटेस्टों बीज का बैलेंस कंडिशन हो गया पी बट्टे क्यूं या आज बट्टे क्यूं आज हम लोग इसके कुश्चन को देखते हैं एक्सराइज क्वेश्च्टन फेर नमर 1,27 फेर नमर 3.2 वार प्टेशन है कि दा एस्टोरेज बैटरी अफेक का घ्र जो है उसका इस्टोरेज बैटरी है जिसका एमेफ आपको दिया हुए बार पोल्ट इप दा इंटर्नल रेसिस्टेंस, इंटर्नल रेसिस्टेंस को हम लोगे स्मॉल र से सुचित करते हैं, दिया हुए 0.4 ohm, what is the maximum current that can be drawn from the battery? हम लोग जानते हैं कि current का फर्मूला होता है, इवट्टे, आर पलस आर, जहां पर, आई जो है, वो current in the circuit है, और इजो है, EMF of the battery है, इसल है यह बैटरी है, आर हो गया external, रोड या, लोड या, लोड हम लोग इसको कते है, external resistance, आर हो गया internal resistance, I will be maximum तब होता है, जब external resistance जो 0 होता है, तो समय I maximum होता है, maximum current का फर्मूला होता है, इवट्टे, आर, इस हिसाब से E हमारा दिया हुआ है, बारव होल्ट, और यह resistance दिया 0.4 ohm, decimal यह 0 हो जाएगा, हो जाएगा 30 ohm, तो मारा answer हो जाएगा 30 ohm, तो maximum current cell से कितना गुजरेगा, यह answer हो जाएगा 30 ohm, 30 ohm हो जाएगा, इसकी प्रकार दूसरा question, मारा कहता है कि a battery of EMF 10 volt, एक battery है जिसका EMF जो हो 10 volt है, internal resistance 3 ohm, internal resistance 3 ohm, यह resistor से connect है, इसमें resistor है, current इंदा circuit 0.5 ohm, circuit में जो current है, 0.5 amp, का, what is the resistance of the resistor, काता की resistor का resistance कितना होगा, और पुना काता की terminal voltage कितना होगा, तो हम लोग जनते हैं कि I बराबर होता है E वट्टे, R plus R, तो अगर हम लोग यहाँ पर निकालना है, हमको I दिया हुआ है, E दिया हुआ है, R दिया हुआ है, निकालना, इसको हम इधर लिखने हैं, तो इससे लिख सकते हैं, R plus R बट्टे, E बट्टे, I, गुना में जागात बट्टा में जाएगा इधर, तो E बट्टे, I minus R, यहां फर्मूला हम अपने मन से बना सकते हैं, इका मन दिया हुआ है, 10 गोल, इसका मन दिया है, 0.5 और यह दिया हुआ है, आपको 3, इसका मन दिया है, एकस्टरनल रेसिस्टेंस जो हो जाएगा, रेसिस्टेंस अपने सब्सक्राइगा, 17 गोल, बट्टेंस करते हैं, वाट इस दा टर्मिनल गोल्टेज क्या हुआ हुआ है, तर्मिनल गोल्टेज हम लोग करते हैं, भी भी बराबर ओम का इप्रेशन आप जानते भी बराबर आए आर तो आए हो गया जिरो पॉइंट फाइव एंपियर और यह हो गया सत्रों मिकाले हैं तो जाएगा तो सरकीट का यह हो जाएगा जब इस चर्च बैटरी या सेल का हम लोग इस्तिमाल करते हैं उस समय टर्मिन हो जाएगा वह वराबर आहां आयां नाटाय प्लश आंना प्लस आग तो जबन करते हैं तो उस समय िए हमेश परणा होगयम करते हम समय में साथ कोड़ आ जा है थिरी पॉइंट थिरी का ए काता है कि थिरी रेसिस्टर्स तीन वो रेसिस्टर है रेसिस्टर को लोगा वन सुदिन करते हैं हार्वन तीन रेसिस्टर रेसिस्टर शीरीज में जुरा हुआ है फिकर बना लेंगे थोड़ा सा इजी ली में बना सकते हैं यह आज वन आज टू और थी यह दिया हुआ है वन ओम तू ओम और थी यह कंबाइंड इन शीरीज इस वार्ट इस द्रटो ट्रती तो अपना हम से आप यादे की हुए रिजल्ट तो आपको सीरीज में यादे हैं स्रीज कंबिनेशन सीरीज कंबिनेशन में आर्वेलेंट का मौन होता है आप याद कि यहां के लिए आरवन प्लस आरटू तीन गों के लिए आरटू पारवन प्लस आर्टू प्लस आर्थी तो हम लोग अगर यहां पर रख दें तो आर्टू का मौन हो जाएगा वन प्लस तूओं प्लस थी तो हो जाएगा कर सकते हैं कोई बहुत ज्यादा भाड़ी नहीं है आप पर है कि सीरीज में करेंट जो होता है वह सब रेसिस्टर के क्रॉस सेम होता है और वोल्टेज का बटवारा होता है तो रेसिस्टेंस आरिक वाइलेंट बराबर होता है दूगों के लिए आर्वन प्लस हार्टू थी चार्गोक्र के के लिए रह्ण प्रूस आर 2-0-1 प्रूप्लस यूण डैना और अब करता है कि एव दा कमीनेस दूब सु यह को कंटेट बैक्री दिया हुआ है मैं जोह मैं बैकर कर दो वो दिया हुए बार पुल्ट नगरी जिबल is इंटर्णल इंटर्नल दिस्टेंट नगयी जिबल को पता है पोटेंशियलल इसकेद्ट करेंट इन दशार्कीट हो जाएगा को पता है कि सिरीज कंभीनेशन में सर्कीट का करेंट सेम रहता है और वोल्टेज वह बंट जाता है तो अगर हम लोग यहाँ पर आइवर आगर लिखें तभी बटे हां इक्वेवेलेंट तभी हो गया वारा वोल और यह हो गया पोटेंशियल ड्रॉप इनका है पोटेंशियल रॉप हो जाएगा भी वन वह रावर वह जाएगा क्या है आइब वन इसका वोल्टेज वी टू और इसका वोल्टेज भी वन वरावर हो जाएगा आई आरन ऑड़ गया थू अबन ओगिया वी टू हो गया आई आर्टो calidad है पोर वोल्ट भी थियह जाएगा आए आए थिरी आए हो गया टू एम्पियार आग थिरी हो गया थिरी हो चारदा सादू बाराव वोल्ट आपको पता है कि सिरीज के उमिनेशन में सभी रेसिस्टर का जो भोल्टे पोटेंशियल ड्रॉप है वुछ सब काजोर बैटरी के वोल्टेज के बढ़ावर होता है इस परकार से तो भी बढ़ावर हो जाए आयार वन भी टू बढ़ावर आयार टू भी थी बढ़ावर आयार थिरी थी रेसिस्टर टू और फोर और फाइब तीन डेसिश्टर है दू चारों अर पाँच तीन डेसिश्टर हैं तो हो गया, R1, R2, R3, खाता है, वाट वाट विल वित आपको पता है, इन प्यार्लल कमिनेशन, प्यार्लल कमिनेशन में, एक्षेस बार्लकश difund आपको निकाला था उसी समय तो याद करिये, R1, R2, R3, बाटे, R1, R2, R2, R3, R0. थिजल्ट जाद करें यही रिजल्ट था र एक्वेलेंट र फार रवाब र तो र प्लस र तो र तो प्लस र तो आज थी कुण से ओ जाएगा तो र 1 र 2 र 3 ता रेक्वेलेंट वाबर र आर वन कमण वोगे हैं टू ओं ओर और फाइब तू इंटु फोर फोर इंटु फाइब फाइब इंटु तू अच्छो के वीज दनी चालीस अगिदार हो जाएगा चाल दुनी आठ वीज अपलास चालीस अबटें बारतीस हो जाएगा तो इक्वेवेलेंट रेसिस्टेंस हो जाएगा 20 बटे 19 वाँ इस वाँ अच्छे आप इसको हल कर सकते हैं यह दि आपको फुराना पहले वाला रिजल्ट तेयार है इसी का एक और सेक्षन है वी सेक्षन आपको पता है कि इसमें करेंट का बटवारा होता है यह वोल्टेज बैटरी का और सब कासीयां तो अगर हम लोग इसको पूट करें तो एगला कोश्टन है इसी का वी कोश्टन वी सेक्षन है वी सेक्षन में पुछा है इप दा कंबिनेशन इस कनेक्टेद टू एव बैटरी और ट्वेंट अगर इस कंबिनेशन को बीस बोल्ट से कनेक्ट किया गया है अभी तक हारी का वेलेंट हम लोग निका दो डोग इच रेशीष्टर सब से कितना कलिंट करेंट हो जाएगा आभी मैं करेंट फूल हार वन हार वन से कितना करेंट वह करेंट और हम ही हो गई-ःव गई-वोल्ट आर वन हो जाकिए तो हो जाए हां यंदश एंश एंपर अब आई टू करेंट थुरू आई टू करेंट थुरू आई टू बजाएगा भी बटा आई टू बीस भोल्ट बटे चार बजाएगा पांच अपियर करेंट थू तो आउं थिर चुकि हम लोग मंतें इसमें आई वन करेंट आई टू करेंट और इसमें आई थरी बराबर वह जाएगा भी बटे आज से इस बोल्ट बटे आउंच पहाएगा तो भी आई तो आई वन काम और लो दूनों तरीका से निकाल सकते हैं डोटल करेंट सर्कित में कि इतना होगा तुसको हम लोग दो तरीके से हो तो चल गरेंट इन दसर की दो तरह से हो जाएगा हमको पता है कि पारलोल कमीनेशन में आई बराबर आए तो यहां से निकालेंगे तो दस प्लस प्लस चार्थ यह हो गया हो लोग अपने याद अगा रिजल्ट किया है उससे नहीं तो जेनरल फॉर्मुला है करेंट का कि भी बट्टे आर तो भी हो गया 20 वोल्ट आर एक्वेवेलेंट हो गया 20 बट्टे उनीस कि तो आपको पता है की सीरिज कमभीनेशन में में पिस सब का जोर होता है वह सोब के बराबर होता है और पह्ता और वोल्टेज बट्टा है इसमें पैरलर सेस्टन के वेलिटे बराबर होता है ख्योंके लिए sap प्रिजल्ट को अगर आप याद रखते हैं कहीं कोईश्टन पहुत ही आसनी थरीका से वेसे आप हल कर सकते हैं तो उसमें टोटल वोल्टेज होगता है सर्कृत का या बैटरी का वा सभी रेशिस्टर्स का बोल्टेज के जोर के बराबर होता है और प्यारल कम्बिनेशन में स तो ही रेसिस्टर से पास करने वाले करेंट का जोर सर्कीट के टोटल करेंट के बराबर तो आगे और वी कोश्चन जो है उसको हम लोग तेट्लेटर को अफिस्जेंट पर है उसको हम लोग अगले विटियों जागे कि आप कि आप